जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल CricInformer में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Chennai Super Kings versus Rajasthan Royals के बीच जो महामुकाबला होने वाला है आईपीएल का, उसकी। तो आइए देख लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं, कौन कौन से प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक्स रहेंगे, पिच कैसी होगी, उस पर कौन से प्लेयर्स चल सकते हैं, प्लेयर का स्टैट्स क्या कहता है, एनालिसिस क्या कहता है, मतलब मैच से जुड़ी सारी जानकारी हम देखेंगे डिटेल में। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो, लेकिन उससे पहले क्या कर देना है, वीडियो कर देना है जल्दी से लाइक और शेयर। आप लोग का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो काफी अच्छा लगता है। उसके अलावा जो भी नए यूजर्स हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आप लोग को टाइमली नोटिफिकेशन मिलता रहे। और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये कि आपको हमारा फाइनल अपडेट, जो भी फाइनल टीम होगा, कुछ important GL rotation, most important final pitch report, वो सब मिलेगा कहां, हमारे टेलीग्राम चैनल पर। इसलिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जाकर जल्दी से जुड़ जाना है। उसके लिए करना क्या है, जो सबसे बेस्ट मेथड है वो ये है कि नीचे जो पिन्ड कमेंट है यानी फर्स्ट कमेंट, उस पर टेलीग्राम का लिंक दिखाई देगा, उसे क्लिक कीजिए और चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। नहीं तो जाइए टेलीग्राम ऐप पे, ये टेलीग्राम ऐप है, वहां पे किसी भी दोस्त साथी यार को ना मैसेज कर दीजिए, क्या, at the rate CricInformer। ये मैसेज जैसे ही भेजेंगे वो क्लिकेबल रहेगा, क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट टेलीग्राम चैनल पहुंचेंगे, ज्वाइन का ऑप्शन आएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा और वहां से आप टेलीग्राम पे अपडेट पा सकते हैं। नहीं तो डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक दिखाई देगा। डिस्क्रिप्शन कहाँ दिखाई देगा, ये वीडियो देख रहे हैं ना, उसके नीचे टाइटल, टाइटल के नीचे व्यूज, व्यूज के जस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन, फर्स्ट लाइन में लिंक मिलेगा। आगे बढ़ते हैं, मैच की बात करते हैं, लेकिन उससे पहले पांच सौ रुपए का कमेंट गिव अवे। क्या करना है, मैच से जुड़ा, फैंटेसी से जुड़ा कुछ भी कमेंट करना है, जिसका कमेंट सबसे ज्यादा लाइक किया जाएगा वो पांच सौ रुपए लेके जाएगा। कंपल्सन क्या है, वीडियो को लाइक और शेयर करना है। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं Pitch Report की। तो मैच होने वाला है M A Chidambaram stadium Chennai में, और ये पिच जो होती है जनरली आजकल बल्लेबाजों को ज्यादा एडवांटेज दे रही है। हाँ, यहाँ पे बाउंड्रीज थोड़े बड़े हैं इसलिए एकदम 230-40 ऐसे टोटल देखने को नहीं मिलेंगे, और ऊपर से ये आफ्टरनून गेम है तो थोड़ा सा नाइट वाले मैच से ना थोड़ा सा स्लो खेल सकती है, क्योंकि ये पिच ड्रायर साइड पे रहती है तो हल्का फुल्का टर्न मिलने की इस मैच में संभावना है। तो ओवरऑल मैं शायद 170-80 के आसपास स्कोर की उम्मीद कर रहा हूं, और गलती से टू पेस ट्रैक हो गया तो फिर 150 से 170 के बीच भी इस, इस ही स्कोरिंग होगा और फिर टर्न भी मिलेगा स्पिनर्स को, ठीक है। तो यहाँ पे टू पेस ट्रैक के भी चांसेस रहते हैं और वो क्लियर होगा कब, टेलीग्राम चैनल पे जब फाइनल पिच आएगी तब, ठीक है। इसलिए टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइएगा। अभी के लिए मैं मान के चलूंगा कि थोड़ा टर्न होगा, लेकिन बल्लेबाजों को ज्यादा डोमिनेट करना चाहिए। और अभी तक यहाँ पे surfaces most of the time दो मैचेस को छोड़ दें तो थोड़ा हार्ड रहा है, ड्रायर साइड पे जरूर रहा है, लेकिन बल्लेबाज ज्यादा डोमिनेट किए हैं, ठीक है। मूवमेंट वाला फैक्टर यहाँ पे देखने को नहीं मिला है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आगे बढ़ते हैं, CSK के इस वेन्यू पे प्रदर्शन की बात करें तो ये इनका किला माना जाता है, गढ़। 70 मुकाबले खेले हैं, 20 हारे हैं, 50 जीते हैं, तो इससे आपको पता चलता है कि कितना बढ़िया इनका परफॉर्मेंस यहाँ पे रहा है। और इस सीजन परफॉर्मेंस की बात करें तो 6 मुकाबले खेले हैं और 4 मुकाबले उसमें से जीते हुए हैं। तो कुल मिला के CSK यहाँ पे most of the time dominate करती है। लास्ट के दो आफ्टरनून मैचेज का हम थोड़ा सा परफॉर्मेंस मतलब स्कोरिंग देखें तो जैसे कई लोग बोलते हैं कि भाई आफ्टरनून मैचेज में नाइट मैचेस से बहुत ज़्यादा स्लो ट्रैक हो जाता है, ऐसा नहीं होता, वो पिच के नेचर पे होता है। जैसे अगर आप देखे होंगे अभी आ, क्या हुआ था, आ, कौन सा मैच था, धर्मशाला वाला, उसमें वही पिच जब आफ्टरनून में यूज होके फिर दूसरे टाइम यूज हुआ ना, तो वो पिच काफ़ी अच्छा खेल गया था। आफ्टरनून में एकदम स्लो था, टू पेस था, तो उसमें हुआ क्या था, मॉइस्चर सरफेस में ज़्यादा था, वो पता नहीं लग पाया था, और वो मॉइस्चर जब सूख गया तो आफ्टर जब नाइट गेम में मैच हुआ तो काफ़ी बढ़िया खेला था। जनरली आफ्टरनून नाइट नाइट में बस हल्का सा डिफरेंस होता है, आफ्टरनून में थोड़ा सा वो टर्न करेगा, नाइट वाले में वो शायद वो टर्न मिलने की संभावना नहीं रहेंगी, ठीक है, तो ये ध्यान देना है। अब यही पिच देखिए, एक मैच में यहाँ पे जब टू पेस ट्रैक यूज हुआ था तो एमआई ने एक सौ उनतालीस किया, पंजाब भी थोड़ा लड़ के ही जीत पाई 140 पे 4, पेस को 8, स्पिन को 4 विकेट मिला था, और इस ये टू पेस्ट वाला ट्रैक था, टर्न था सरफेस पे, बॉल फंस रही थी और मूवमेंट भी शुरुआती ओवर्स में मिला था। और ये देखिए पाटा ट्रैक था, CSK ने 200 किया, पंजाब ने 201 बना दिया। तो बेसिकली वो आफ्टरनून नाइट में उतना नहीं डिफरेंस होता, बस ये रहेगा कि पिच कैसी यूज हो रही है। बैटिंग वाला हुआ तो देखिए अच्छा स्कोर बन गया, वही टू पेस्ट हुआ तो ज्यादा स्कोर नहीं बना। तो दोनों टाइप के पिचेज मिलने के चांसेज हैं। जनरली बैटिंग ट्रैक पे यहाँ पे 100 मतलब आफ्टरनून गेम में शायद आप 170 से 190 के बीच में स्कोरिंग देखें, ठीक है। लास्ट के छह आईपीएल मैचेस देखते हैं तो ये दो मुकाबले थोड़ा टू पेस ट्रैक पे हुए, एक ये केकेआर एक सौ सैंतीस, CSK एक सौ इकतालीस, पेस को सात, स्पिन को पांच, और ये वाला CSK ने एक सौ बासठ किया था, पंजाब एक सौ तिरसठ। इसमें स्पिनर्स को टर्न मिला था इस वाले सरफेस पे, लेकिन सेकंड बॉलिंग जब आया ना तो भयंकर ड्यू आ गया और उसके बाद टर्न मिलना बंद हो गया। लेकिन फर्स्ट इनिंग में इस वाले मैच में टर्न मिला था, नहीं तो देखिए ये बैटिंग फ्रेंडली, ये बैटिंग फ्रेंडली, ये बैटिंग फ्रेंडली, इधर भी बल्लेबाजों को ही ज्यादा एडवांटेज रहा है। तो मोस्ट ऑफ द टाइम बल्लेबाज ज्यादा यहाँ पे डोमिनेट करते हैं। हम कुछ वैसा ही लेके चलेंगे, लेकिन टू पेस पे किसको लेना है छोड़ना है वो भी हम देखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं कुछ ऑफर्स की। ऐसा ऑफर आपको और किसी फैंटेसी ऐप पे नहीं मिल रहा है, तो अगर आपने मास्टर इलेवन पे साइन अप नहीं किया, पहले साइन अप कर लीजिए, क्योंकि इस जमाने में देखिए अगर आपको प्रॉफिट में रहना है तो आपका स्किल तो जरूरी है ही, साथ ही साथ ऐप भी जरूरी है कि वो ऑफर कितना दे रहा है। तो इस पे ऑफर तगड़ा मिलता है। पहले डिपॉजिट करिए, मतलब साइन अप कर लीजिए, आपके पास पैसे हैं तो दस percent real cash first deposit पे मिलेगा। कोड यूज करना है फर्स्ट डिपॉजिट, और दस परसेंट रियल कैश आज के जमाने में कोई नहीं देने वाला, तो ये अच्छा खासा ऑफर है। जीएसटी भी यही देंगे, उसका लीग अलग से डिस्काउंट वाला बना हुआ, ज्वाइन कीजिए, वहां पे भी कमीशन कम है, तो ये ऑफर है। उसके अलावा अभी डिपॉजिट ऑफर चल रहा है संडे तक का, जिसमें सारे यूजर्स डिपॉजिट कर सकते हैं। दस लाख के ऊपर डिपॉजिट करेंगे आईपीएल फाइव कोड के साथ सिक्स परसेंट रियल कैश, सौ से नौ सौ निन्यानवे आईपीएल वन कोड के साथ दो परसेंट, एक हज़ार से दस हज़ार के बीच में आईपीएल टू कोड के साथ तीन परसेंट। तो ये कोड आपको दिखाई दे रहा होगा, लिमिट दिखाई दे रहा होगा और उतना परसेंट रियल कैश मिलेगा। और सबसे बड़ी बात, इसकी कोई लिमिट नहीं है, कई बार डिपॉजिट कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा ऑफर आज के जमाने में नहीं मिल रहा है कहीं पे। पचास हजार रुपए का फ्री गिवअवे, नहीं पैसे यार कौन बोलता है इन्वेस्ट करो, फ्री गिवअवे ज्वाइन करते रहो, जब हो जाए पैसे तब खेलो। बस जिस दिन फैंटेसी में आप अपने आप को कंट्रोल में रख लिए ना, यकीन मानिए आप लॉस में नहीं रहेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पचास हजार रुपए का फ्री गिवअवे दोनों ही मैचेज में रहेगा। फिर दो करोड़ का इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड, हर मेन टूर्नामेंट से पहले बड़े इन्वेस्टर्स के लिए ये ऐप एक बड़ा तगड़ा लीडर बोर्ड लेके आती है और वो आपके जीतने के चांसेज रहेंगे। ये दो करोड़ का इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड है, अगर आप बड़े इन्वेस्टर हैं तो तुरंत शिफ्ट हो जाइए इस पर। उसके अलावा ये मेगा ग्रैंड लीग वाला लीडर बोर्ड है, अब नए यूजर इसको नहीं जीत सकते, लेकिन जो खेल रहे हैं खेलते रहिए, पच्चीस टीमें बनाते रहिए, जो आपकी बेस्ट टीम होगी उसका पॉइंट्स एड ऑन होता रहेगा। और साथ ही साथ अगर आपको ओपिनियन ट्रेडिंग पसंद है और आप सब कुछ इसी प्लेटफॉर्म पे करना चाहते हैं तो करिए। ओपिनियन ट्रेडिंग भी यहाँ पे सिंपल यस और नो करके कुछ लॉजिकल क्वेश्चंस रहेंगे जिनका आंसर देके आप अच्छा खासा अर्न कर सकते हैं। करना क्या है, नीचे पिन कमेंट में लिंक है, साइन अप कर लेना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें, CSK ने पंद्रह जीता, आरआर ने चौदह जीता हुआ है। CSK की बॉलिंग थोड़ी कमजोर है, आरआर की बॉलिंग भी अच्छे फॉर्म में है, तो थोड़ा सा आरआर फेवरेट्स स्टार्ट करेगी। और अगर आप बोलें कि अगर टर्निंग ट्रैक भी हो गया ना तो आरआर के पास भी तगड़े स्पिनर हैं, स्पिन के अच्छे प्लेयर हैं, तो एक बढ़िया मुकाबला देखने को मिलेगा। मेरे हिसाब से आरआर थोड़ा सा फेवरेट्स रहेगा। और सबसे बड़ी बात, पिछले चार मुकाबलों में राजस्थान ने CSK को मात दी है, तो एक एक्स्ट्रा एडवांटेज मिल जाता है इस डेटा से उनको। CSK टीम के preview की बात करें तो भाई टीम तो अच्छी है, अच्छा खेली भी है, लेकिन प्रॉब्लम इनके साथ है। एक तो ये ड्यू फैक्टर के कारण इनको बड़ा घाटा हुआ है चेन्नई में, कई बार टॉसेज इन्होंने हारे हैं उसके कारण, और दूसरा जो इंजर्ड हो गए भाई, जिस टीम के तीनों मेन पेसर, जो तीन पेसर अगर खेलते शुरुआत में टीम सीट पे जो आते वही बाहर हो गए, तो आप बताइए उस टीम का क्या हो सकता है। तो वही इस टीम के साथ है, तीनों मेन पेसर प्लस कॉनवे बाहर हो गए, तो जाहिर सी बात है डेंट तो लगेगा, और वही हुआ है अभी भी। लेकिन प्लेऑफ के रेस में है और अगर दोनों मैचेस जीत जाते हैं तो लगभग कंफर्म में पहुंच जाएंगे। अगर एक उसमें से जीतते हैं तो थोड़ा सा परमुटेशन कॉम्बिनेशन पे आएगा कि ये हारे मैं जीतूं, <laughs> वो हारे वो जीते, तो ऐसा कुछ CSK चाहेगी नहीं, तो दोनों मैचेस जीत के फिनिश करना चाहेगी। रहमान, पाठीराना और दीपक चहर कोई भी अवेलेबल नहीं है। प्रॉबेबल ट्वेल्व की बात करें तो भाई पता नहीं केवल ये लोग रहाणे को ड्रॉप करने का रिस्क नहीं ले रहे हैं। अगर आपने रिजवी को लिया है मिडिल ऑर्डर में, थोड़ा सा ये ऊपर फ्लॉप हो रहे हैं, और रचिन रविंद्र को भी पिछले मैच में खिला दिया था, तो आप रहाणे को आराम से ड्रॉप कर सकते थे, रिजवी को ला सकते थे, वो भी जब बड़ा टोटल स्कोर करना था, क्योंकि रहाणे उतने हिटर नहीं है। लेकिन पता नहीं क्यों रहाणे को टीम बैक किए जा रही है, देखते हैं कब तक बैक करते हैं। प्रॉबेबल ट्वेल्व की बात करें तो ये ग्लिसन को भी ला सकते हैं क्योंकि पिछले मैच में बॉलिंग कमजोर दिखा था, लेकिन अभी के लिए मैं पिछले मैच की playing11 मान के चल रहा हूं। तो रविंद्र रहाणे ओपन, ऋतुराज, फिर मिसेल, शिवम दुबे, रविंद्र जडेजा, उसके बाद मोइन, एम एस धोनी, सेंटनर, सिमरजीत, शार्दुल, देशपांडे। अब एक बात ध्यान देना है कि इनका बैटिंग ऑर्डर ना यहाँ से लेके ये मिसेल, शिवम दुबे, जड, जडेजा और मोइन अली, वो कुछ भी फिक्स नहीं है। क्या करते हैं ये, जैसे पावर प्ले के बाद अगर विकेट गिरा तो वो जो दुबे हैं वो कोई भी रहे इधर से, लेकिन दुबे सबसे ऊपर आ जाएंगे, मतलब ये मिसेल भी नीचे जा सकते हैं। तो नंबर चार पे मिसेल थोड़ा सा रिस्की ऑप्शन है, लेकिन इस वाले कॉम्बिनेशन में ये भी श्योर है कि मिसेल शायद बॉलिंग कर देंगे, ठीक है। तो ये ध्यान देना है कि मिसेल बॉलिंग भी कर सकते हैं इस कॉम्बिनेशन में। डेथ ओवर की बात करें तो डेथ तुषार देशपांडे और शार्दुल को करना चाहिए, ठीक है। अब मोस्ट ऑफ द ओवर की बात करें तो इतने बॉलर्स हैं इनके पास ना, किसको देंगे नहीं देंगे बता पाना बड़ा मुश्किल है। रविंद्र जडेजा चार लगभग पूरे करते हैं, देश पांडे चार, शार्दुल तीन से चार, मोइन अली जीरो से दो। इनका बॉलिंग में यूज ही नहीं कर रहे हैं, पिछले मैच में तो सुदर्शन टिके रह गए तब भी इनको बॉलिंग नहीं दिया, तो काफी सरप्राइजिंग फैसला था।
पता नहीं क्यों नहीं दिए। और उसके अलावा सिमरजीत सिंह दो से तीन, सेंटनर चार कर सकते हैं पूरे, क्योंकि उधर राइट हैंडर्स ज़्यादा हैं तो पूरे करने के चांसेज हैं। डेरी मिसेल जीरो से दो, किसी की पिटाई हुई तो मिसेल बॉलिंग कर सकते हैं, ये ध्यान देना है। टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस में। सबसे पहले आते हैं रचिन रविंद्र, तगड़े हिटर लेकिन फॉर्म उतना ही गंदा। पिछले मैच में मैंने इसलिए प्रीफर किया था, क्यों? क्योंकि भाई उधर जो गेंदबाजी था शुरुआत में वो बहुत अच्छा नहीं था, लेकिन प्रॉब्लम क्या हो गई, रन आउट हो गए। इधर क्या क्या फैक्ट है, फैक्ट ये है कि भाई इनका जो कमी है कि ऑफ साइड का गेम बड़ा गंदा है, हिट नहीं कर पाते उतना, तो टीमें क्या कर रही हैं, ऑफ साइड पे एकदम वाइड इनको खिला रही हैं, उसमें भी लेंथ बॉलें रह रही हैं, तो उसे हिट करने में या लॉन्ग ऑफ पे कैचेस दे दे रहे हैं, कई बार ऐसा हो चुका है। और इसलिए ये थोड़ा सा रिस्की पिक इस वाले मैच में हो जाते हैं, क्योंकि वो कमजोरी उधर के दो ऐसे गेंदबाज हैं जो बहुत एक्यूरेट रहते हैं अपने लाइन लेंथ में, कौन है, ट्रेंट बोल्ट और संदीप शर्मा। तो बहुत आपका खराब लक होगा तभी ये बड़ा स्कोर करेंगे, नहीं तो वो वाला कमजोरी जरूर वो टीम ऑब्जर्व की होगी, डेटा पे काफी वो टीम रहती है, और फिर मोस्ट प्रॉब्ली इनको मतलब ज़्यादा रन स्कोर नहीं करने देगी। ओवर अटैकिंग खेलते हैं, उसमें भी पच्चीस तीस जाते जाते most of the time wicket फेंक सकते हैं, इसीलिए बहुत अच्छे पिक रचिन रविंद्र नहीं होंगे, खासकर बोल्ट हैं उधर और संदीप शर्मा है जो ज़्यादा एक्यूरेट रहते हैं, तो वो उस लाइन लेंथ को फॉलो करेंगे जिस पर ये स्ट्रगल कर रहे हैं, इसीलिए बहुत अच्छे ऑप्शन नहीं होंगे। फिर आते हैं अजिंक्य रहाणे। मैं आपको टूर्नामेंट के शुरुआत में भी बोल चुका हूं कि ये कभी कभार ही बड़ा स्कोर करेंगे, पिछले मैच में चल गए, पिछले सीजन चल गए चल गए, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम ये बीस पच्चीस बनाते बनाते विकेट फेंकते हैं, स्ट्राइक रेट इशू आता है, बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे। कई गेंदबाजों के अगेंस्ट सामने देखेंगे स्ट्रगल करते हैं, दोनों स्पिनर्स के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं, प्लस ट्रेंट बोल्ट को मूवमेंट मिलता है तब भी दिक्कत होता है, तो बहुत अच्छे ऑप्शन नहीं होने वाले। ऋतुराज गायकवाड़ प्लेयर बहुत ही शानदार है, हालांकि इनका भी स्ट्रगल आपको दिखाई देगा चहल के अगेंस्ट, बोल्ट के अगेंस्ट, लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है फॉर्म बहुत ही अच्छा है और बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं मिलता, तो मैं उम्मीद करूंगा बोल्ट को हैंडल कर लेंगे, भले ही लेफ्ट आर्मर्स के अगेंस्ट ये थोड़ा स्ट्रगल करते हो और स्पिन भी अच्छा ही खेलते हैं, तो ओवरऑल एक बढ़िया पिक भी होंगे और फॉर्म अच्छा चल रहा है इसलिए अच्छे कैप्टनसी ऑप्शन भी होंगे, ठीक है। हेड टू हेड वेन्यू दोनों ही लाजवाब है। फिर आते हैं डेरी मिसल, बहुत ही शानदार बल्लेबाज, बस टीम इनके बैटिंग ऑर्डर से एक्सपेरिमेंट ना करे भाई, ये परफेक्ट नंबर चार या नंबर तीन वाले प्लेयर हैं जहां पे ये सेटल होते हैं फिर हिटिंग करते हैं। पता नहीं टीम क्यों इतना एक्सपेरिमेंट कर रही थी इनके साथ शुरुआत में, अब देखिए अपने जगह पे आने लगे तो तिरसठ, तीस, बावन सब स्कोर आने लगे, तो मैं उम्मीद करूंगा अपने जगह पे आए, कुछ बॉलिंग भी कर सकते हैं, इसलिए मस्ट have pick रहेंगे। हाँ, इनके साथ एक रिस्क फैक्टर रहेगा, कई बार क्या होगा दुबे को ये ऊपर भेज देंगे, अगर पावर प्ले के बाद इनकी बैटिंग नहीं आई है, पावर प्ले से पहले पावर के प्ले के बाद आ रही है तो दुबे ऊपर आ जाएंगे, और फिर दुबे के बाद ये पता नहीं कब लेफ्ट राइट बनाने लगते हैं कब नहीं बनाते हैं, तो वो रिस्क रहता है इनके साथ, ठीक है। तो कभी कभी जैसे एक में नंबर आठ पे आ गए थे हाफ सेंचुरी बनाने के बाद अगले मैच में, तो वो रिस्क रहेगा, लेकिन आप सेफ्टी के लिए टीम में रखिए क्योंकि बॉलिंग भी कर सकते हैं और प्लेयर तो बहुत ही शानदार है। शिवम दुबे तगड़े हिटर, बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं, वो अलग बात है लास्ट तीन मुकाबलों में उतना स्कोर नहीं आया, लेकिन बहुत ही जबरदस्त बल्लेबाजी करते हैं, पिच चाहे जैसी हो ये अच्छे पिक होंगे जिस हिसाब से फॉर्म चल रहे हैं। और टू पेस ट्रैक पे थोड़ा सा रिस्क लिया जा सकता है छोड़ने का, जहां पे टर्न ज्यादा हो, आ, मतलब जब आए कि टू पेस ट्रैक है तभी छोड़ने का रिस्क लीजिएगा, नहीं तो ये मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छा करते हैं, स्पिन के बहुत ही जबरदस्त प्लेयर और मस्ट have pick रहेंगे, हेड टू हेड वेन्यू दोनों ही अच्छा है। फिर आते हैं रविंद्र जडेजा।
अभी तक गेंदबाजी से केवल टू पेस ट्रैक पे चले हैं, नहीं तो बाकी सब पे पिटाई हुआ है। दो मुकाबले इनके टू पेस ट्रैक पे हुए हैं और दोनों में जानते हैं कितना कितने विकेट लिया, तीन इधर और एक तीन आपको और दिखाई दे रहा होगा इधर। तो टू पेस ट्रैक पे इन्होंने काफ़ी अच्छा किया है बॉलिंग से, बाकी सब में कुछ खास उतना नहीं कर पाए, लेकिन बैटिंग काफ़ी इंप्रेसिव रहा है। चौवालीस के एवरेज से स्कोर किया इस सीजन, मस्ट have pick रहेंगे और अगर टू पेस ट्रैक हो जाता है गलती से तो कैप्टनसी के सबसे सेफ ऑप्शंस में से ये हो जाएंगे, ठीक है। हेड टू हेड काफ़ी अच्छा है। मोइन अली तगड़े हिटर हैं, लेकिन टोटली क्या हिट और मिस टाइप वाले बल्लेबाज कभी कभार ही अच्छा करते हैं। और दूसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बॉलिंग पे इनकी टीम इन पे ज़्यादा भरोसा कर नहीं रही है। लास्ट दोनों ही मुकाबलों में एक भी ओवर नहीं मिले हैं और साथ ही साथ सामने लेफ्ट हैंडर्स ज़्यादा नहीं है, खासकर अगर यशस्वी टिकते हैं ज़्यादा देर तभी शायद इनको बॉलिंग मिले, नहीं तो बॉलिंग उतना ना मिले। और यशस्वी ऐसा भी नहीं है कि ऑफ ब्रेक के अगेंस्ट बहुत स्ट्रगल करते हैं, बहुत अच्छा रिकॉर्ड है उनका ऑफ ब्रेक के अगेंस्ट। तो कुल मिला के बॉलिंग मिलने के चांसेस इनके कम रहेंगे, इसीलिए बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे। हाँ, डिसेंट टाइप के ऑप्शन हो सकते हैं, गलती से बॉलिंग मिल गया उसमें एक आध विकेट फंसा लिया और पंद्रह बीस रन बना दिए तो ठीक ठाक पॉइंट दे सकते हैं। पिछले मैच में जरूर हाफ सेंचुरी बनाया, लेकिन कंसिस्टेंसी इनकी बिल्कुल भी नहीं रहती है और कभी भी ये हिटिंग में विकेट फेंक देते हैं, ये ध्यान दीजिएगा। तो बहुत अच्छे ऑप्शन नहीं होंगे इनके आते ही अश्विन को लगाया जाएगा और अश्विन इनको बहुत ज्यादा परेशान करते हैं, तो उतने अच्छे ऑप्शन नहीं होंगे, लेकिन रिस्क टेकर रिस्क ले सकते हैं। M S Dhoni head to head venue देखेंगे ना, लगभग सभी टीमों के अगेंस्ट के के आर छोड़ के इनका अच्छा ही रहता है, जबरदस्त बैटिंग करते हैं और अभी तक इस टूर्नामेंट में भी इंप्रेस किया, लेकिन लास्ट के एक या दो ओवर लेके आ रहे हैं तो हमारे लिए अच्छे पिक नहीं होंगे, छोड़ना ही ज्यादा अच्छा होगा। मिशेल सेंटनर टैलेंटेड गेंदबाज हैं, लाइन लेंथ बहुत ही बढ़िया रहता है, लेकिन विकेट टेकर नहीं है इस फॉर्मेट के, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। इनको लेना कब है, अगर टू पेस ट्रैक है तब लीजिए, या फिर इनकी सेकंड बॉलिंग है तो उस केस में रिस्क लिया जा सकता है। जैसे CSK ने बड़ा स्कोर कर दिया तो फिर इनको विकेट मिल सकता है, लेकिन बंडल्स में उतना विकेट नहीं मिलता है सेंटनर को, तो बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे। हाँ, टू पेस ट्रैक है तो आराम से ले लीजिए, क्योंकि फिर इनके विकेट लेने के चांसेज अच्छे खासे रहेंगे, ठीक है। तब एक या दो विकेट लेके जा सकते हैं, बैटिंग बैकअप मिलता है, लेकिन जनरली बैटिंग में उतना उपयोग नहीं किया जाएगा। सिमरजीत सिंह ठीक ठाक गेंदबाज है, बहुत ज्यादा विकेट टेकिंग नेचर गेंदबाज नहीं है, बड़े लेवल पे अभी तक उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया है। इस वाले मैच से मत जाइएगा क्योंकि वहां पे टू पेस ट्रैक था, उसमें दो विकेट लिया था, तो बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे, आराम से छोड़े जा सकते हैं। शार्दुल ठाकुर ठीक ठाक गेंदबाज हैं, हालांकि उस लेवल का बॉलिंग परफॉर्मेंस इस सीजन आया नहीं है। सात मुकाबलों में केवल तीन विकेट मिला है, फॉर्म उतना अच्छा नहीं रहा है, पिटाई भी कई बार हुआ है। ओवरऑल फर्स्ट बॉलिंग है तो मस्ट have pick, क्योंकि डेथ करेंगे, डेथ करेंगे तो शार्दुल के विकेट लेने के चांसेज अच्छे खासे बढ़ जाते हैं, प्लस बैटिंग बैकअप भी है। सेकंड बॉलिंग में थोड़ा एवरेज ऑप्शन होते हैं, लेकिन जीएल में रिस्क ले लीजिएगा क्योंकि टीम धोनी क्योंकि लास्ट के एक दो ओवर में ही बैटिंग करना चाहते हैं, तो अगर विकेट विकेट गिरा तो इनको ऊपर भेजा जा सकता है हिटिंग के लिए, और हिटिंग में ये कभी कभी लंबे लंबे छक्के लगा देते हैं, और साथ ही विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज हैं, वो अलग बात है, इस सीजन वैसा फॉर्म नहीं रहा है, तो सेकंड बॉलिंग में as a trump card GL में रिस्क लिया जा सकता है। तुषार देशपांडे बहुत ही ज्यादा इंप्रेस किया इस सीजन अपने बॉलिंग से, लास्ट सीजन पिटाई हो रहा था, लेकिन वो जो कटर्स पे कंट्रोल नहीं था, इस सीजन कटर्स पे कंट्रोल है, स्लोअर शॉर्ट बॉलें अच्छा कर रहे हैं, शुरुआती ओवर्स में मूवमेंट भी हासिल कर रहे हैं, तो जिस हिसाब से फॉर्म चल रहा है अच्छे पिक हैं। फर्स्ट बॉलिंग में तो भूल के भी नहीं छोड़ना है, सेकंड बॉलिंग में भी रिस्क लिया जा सकता है क्योंकि एक या दो विकेट इनके निकालने के चांसेज हैं, ये ध्यान दीजिएगा। हेड टू हेड वेन्यू दोनों ही लाजवाब है और सामने वाले टीम के कई गेंदबाज इनके अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं। फिर आते हैं रिचर्ड ग्लीसन, बहुत ज्यादा अभी तक इंपैक्ट नहीं छोड़ पाए हैं, हालांकि ये विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज माने जाते हैं, लेकिन बहुत अच्छे ऑप्शन अभी नहीं दिखाई दे रहे हैं क्योंकि मूवमेंट यहाँ पे नहीं होगा और मूवमेंट नहीं मिलता तो ये फिर अपने पेस पे ही डिपेंडेंट रहते हैं और पेस है इनके पास लेकिन अभी आईपीएल लेवल पे उतना सफल नहीं हो पाए। तो वही फर्स्ट बॉलिंग में एक एडवांटेज मिल सकता है कि डेथ आ जाए, तो फर्स्ट बॉलिंग में as a trump card pick हो सकते हैं, नहीं तो उतने अच्छे ऑप्शन नहीं होंगे, नीचे मोस्ट प्रॉब्ली और कोई नहीं खेलेगा। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं राजस्थान रॉयल्स टीम प्रीव्यू की। तो राजस्थान रॉयल्स का परफॉर्मेंस कैसा रहा है? बहुत ही बढ़िया रहा है, हालांकि लास्ट के दो मैच थोड़ा हार गए, लेकिन टीम बहुत ही शानदार है और बहुत ही अच्छा प्रदर्शन कर रही है। लगभग कंफर्म है कि टॉप टू फिनिश इनका रहेगा, बस जीत जाए एक मैच बचे हुए में। चेंजेज की बात करें तो हेतमायर और ध्रुव जुरेल अगर फिट होंगे तो डायरेक्ट एंट्री हो जाएगी, ज़्यादा चांसेस है दोनों खेलेंगे। तो यशस्वी, बटलर, सैमसन, उसके बाद रियान पराग, ध्रुव जुरेल, सिमरन हेतमायर, Rovman Powell, Ashwin, Boult, Yuzi, Avesh और संदीप शर्मा, पांच मेन बॉलर्स के साथ खेल रहे हैं, वही ज़्यादा ओवर करते हैं। जरूरत पड़ी किसी की पिटाई हो गई तो रियान पराग है इनके पास। डेथ कौन करेगा? संदीप और बोल्ट, ये लास्ट दो मैचों से हो रहे हैं, लेकिन ऐसा हो सकता है एक आउटसाइड चांस है कि बोल्ट के अगेंस्ट धोनी का रिकॉर्ड बड़ा तगड़ा है, तो क्या पता टीम यूजी के ओवर बचा के रख दे, क्योंकि धोनी इस सीजन स्पिनर्स को उतना हिट नहीं कर पाए, लेकिन पिछले मैच में आपने देखा होगा राशिद को दो लंबे छक्के लगाई दिए थे, सोलह रन खींच दिए थे उनके ओवर में। तो देखना पड़ेगा, इंटरेस्टिंग कॉल है, लेकिन ज्यादा चांसेस है बोल्ट संदीप शर्मा करें। ठीक है, एक्सपेक्टेड ओवर पांच मेन बॉलर, पांचों ही चार चार ओवर करेंगे। टीम कंपोजिशन स्क्रीन पे। चलते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस में। सबसे पहले आते हैं यशस्वी जायसवाल, बहुत ही शानदार बल्लेबाज, बढ़िया हिटिंग करते हैं, लास्ट के कुछ मैचों में रंग में भी हैं, अब थोड़ा जिम्मेदारी ले रहे हैं, नहीं तो शुरुआत में एकदम ओवर हिटिंग वाले मूड में थे। मस्ट have pick तो नहीं बोलूंगा, लेकिन एक अच्छे पिक रहेंगे। मोस्ट ऑफ द टाइम ये अगर पावर प्ले तक टिक गया तो अपना काम कर जाएंगे। हाँ, भरोसेमंद नहीं है क्योंकि अंधाधुन हिटिंग में ये कई बार कम स्कोर पर भी विकेट फेंक देते हैं, लेकिन अच्छे पिक होंगे, आराम से रिस्क लिया जा सकता है। ठीक है, हेड टू हेड काफी अच्छा है। फिर आते हैं जॉस बटलर, बहुत ही शानदार बल्लेबाज, इनका भी एक दो गेंदबाजों के अगेंस्ट स्ट्रगल है, जडेजा के अगेंस्ट थोड़ा स्ट्रगल करते हैं, मोइन ने भी परेशान किया हुआ है, लेकिन भाई जब ज्यादा टर्न रहेगा तभी वो लोग परेशान करेंगे, नहीं तो मोस्ट ऑफ द टाइम ये टी ट्वेंटी में अच्छा खेलते हैं। हेड टू हेड काफी अच्छा है, बढ़िया बल्लेबाज है और बढ़िया फॉर्म में भी चल रहे हैं, अच्छे पिक होंगे, आप आराम से कवर कर सकते हैं। फिर आते हैं संजू सैमसन, बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं इस सीजन। अगर आप रिकॉर्ड देखेंगे 67.28 का एवरेज है, लेकिन इस टीम के अगेंस्ट ज्यादा चले नहीं है। रीजन है इनका स्ट्रगल रहता है जडेजा के अगेंस्ट, सेंटनर ने भी इनको परेशान किया हुआ है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लास्ट दो सालों से ना इनका स्पिन के अगेंस्ट फॉर्म अब बहुत सुधर चुका है। पहले स्पिनर्स को ओवर हिटिंग में ये आते थे, जो एक्यूरेट गेंदबाज रहते थे, जो लाइन लेंथ के लिए जाने जाते हैं, जैसे जडेरा जडेजा हैं, सेंटनर हैं, वो लोग क्या करते थे, इनको फंसा लेते थे, इवन अक्षर भी, क्योंकि हिटिंग करने के मूड में रहते थे। लेकिन अब बॉल के मेरिट पे खेल रहे हैं और इस सीजन आपने देखा होगा सबको अच्छे से खेला हुआ है। तो जिस हिसाब से फॉर्म चल रहा है, भले ही हेड टू हेड वेन्यू खराब है, स्ट्रगल भी रहा है, ये मस्ट है पिक भी होंगे, कीपिंग बैकअप भी और एक अच्छे कैप्टेंसी ऑप्शन भी होंगे। बस टू पे स्ट्राइक रहा, थोड़ा स्लोअर साइड पे ना, तभी कैप्टेंसी ऑप्शन नहीं रहेंगे, नहीं तो ये अच्छे कैप्टेंसी ऑप्शन भी होंगे, ठीक है। फिर आते हैं रियान पराग, कोई भी इनकी कमजोरी पता नहीं चली है, बस वही है कि जब अंधाधुन हिटिंग करने लग रहे हैं तब विकेट फेंके हैं, नहीं तो बहुत ही शानदार बल्लेबाजी किया है इस सीजन, पचास दशमलव पाँच चार का एवरेज है, तगड़े हिटर हैं, प्लस कुछ ओवर बॉलिंग भी कर सकते हैं क्योंकि सिक्स बॉलिंग ऑप्शन यही है, मस्ट have pick होंगे जिस हिसाब से फॉर्म चल रहा है। ध्रुव जुरेल कभी कभार ज़्यादा बैटिंग आती है और आती भी है तो बहुत इंप्रेस नहीं किया, एक मुकाबले को छोड़ दें, आराम से छोड़ा जा सकता है। सिमरन हेटमायर अच्छे बल्लेबाज हैं, लेकिन बहुत इंपैक्ट वाली इनिंग नहीं आएगी, लास्ट में ही बैटिंग आता है और बहुत ज़्यादा की उम्मीद मैं कर भी नहीं रहा हूँ। रोमन पावेल अच्छे हिटर हैं, लेकिन लास्ट के दो तीन ओवर ही बैटिंग आना है, आराम से छोड़ा जा सकता है। फिर आते हैं रविचंद्रन अश्विन, ठीक ठाक गेंदबाज है, हेड टू हेड वेन्यू दोनों अच्छा दिखाई देगा, लेकिन जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये विकेट टेकर उतने नहीं है, केवल और केवल अगर आता है कि टर्निंग ट्रैक है, ज़्यादा टर्न है तभी लेना है, नहीं तो बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे। पिछले मैच में तीन विकेट ले लिया था, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होगा। इस वेन्यू पर रिकॉर्ड अच्छा दिखाई देगा क्योंकि पास्ट में ये विकेट एकदम स्पिन फ्रेंडली होती थी, लेकिन अब वैसा नहीं रहता। तो अगर एकदम स्पिन फ्रेंडली है तभी अश्विन को लेना है, नहीं तो बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे। ट्रेंट बोल्ट ठीक ठाक गेंदबाज हैं, बस यही है कि इस सीजन बहुत मूवमेंट वाला ट्रैक मिला नहीं है, जहां मूवमेंट मिला था वहां पे तो आ, तीन विकेट ले लिया, लेकिन और सब में उतना विकेट नहीं मिला। ये डिसेंट टाइप के ऑप्शन रहेंगे, जनरली एक या दो विकेट मिल जाते हैं, ज़्यादा बहुत ज़्यादा भी नहीं मिलते कि आप तीन विकेट की उम्मीद करें, कभी कभार ही वैसा होगा, और बहुत कम भी नहीं लेते, मतलब विकेटलेस भी मोस्ट ऑफ द टाइम नहीं जाते, एक या दो विकेट लेके जाएंगे तो डिसेंट टाइप के ऑप्शन रहेंगे, ना ज़्यादा अच्छे ना ज़्यादा खराब। फर्स्ट बॉलिंग में ज़्यादा अच्छे पिक क्योंकि थोड़ा बहुत मूवमेंट भी कभी कभार मिल जाता है, और उसके अलावा डेथ में भी एक ओवर लेके आएंगे तो क्या पता जैसे शुरुआत में रहाणे को फंसाया, डेथ में भी एक आध लोग को फंसा लें, तो दो विकेट के आसपास मिलने के चांसेज रहेंगे। बस एक या दो ही इनके विकेट लेने के चांसेज रहते हैं हर मैच में, तो एक डिसेंट टाइप के ऑप्शन रहेंगे। फिर आते हैं युजवेंद्र चहल, ओवरऑल बहुत ही विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज, लेकिन देखिए मोस्ट ऑफ द मैचेज में सबने प्रीफर किया, लेकिन हमने इनको फर्स्ट बॉलिंग में कई बार ड्रॉप किया और हर बार हमें रिजल्ट अच्छा मिला है। ये फर्स्ट बॉलिंग में मोस्ट ऑफ द टाइम उतना विकेट लेकर नहीं जाते, ठीक है, तो ये फर्स्ट बॉलिंग में बहुत अच्छे पिक नहीं होंगे। सेकंड बॉलिंग में ज़्यादा अच्छे पिक हैं। हाँ, टर्निंग ट्रैक हो गया तो सोचना भी नहीं है, क्योंकि जब बॉल टर्न करती है तो अच्छा खासा विकेट इनको मिलता है। टर्निंग ट्रैक पर मस्ट have pick रहेंगे, ऐसे फर्स्ट बॉलिंग में उतने अच्छे ऑप्शन ये होते नहीं है, एक आध विकेट ही मिलने के चांसेज रहते हैं। आवेश खान कभी कभार ही ज़्यादा विकेट मिलता है और अब इनके डेथ वाला बैकअप खत्म हो चुका है डेथ में, क्योंकि बोल्ट आते हैं एक ओवर लेके, तो इसीलिए ये बहुत अच्छे पिक नहीं रहेंगे। बहुत आपका लक खराब होगा तो दो विकेट, नहीं तो उतना विकेट नहीं लेके जाएंगे। नीचे आते हैं संदीप शर्मा, ये अब दोनों ही फेज में करते हैं, शुरुआत में भी और नीचे भी। शुरुआत में मूवमेंट थोड़ा बहुत हासिल करते हैं और प्लस रचिन रविंद्र भी हैं उधर, रहाणे भी हैं तो क्या पता एक आध विकेट उधर फंसा ले और डेथ में विकेट इनको मिलना ही मिलना है, कटर्स का अच्छा इस्तेमाल करते हैं तो मस्ट have pick रहेंगे दोनों इनिंग में, फर्स्ट बॉलिंग हो सेकंड बॉलिंग हो, नीचे और कोई खेलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, मैचअप्स की बात करें, एम एस धोनी की बात करें तो ये चहल के अगेंस्ट थोड़ा हिटिंग में फंसे हैं, लेकिन काफ़ी खराब भी नहीं बोलेंगे रिकॉर्ड। आवेश खान ने इनको दो बार जरूर आउट किया, डेथ में किया होगा। ऋतुराज गायकवाड़ की बात करें, चहल और बोल्ट ये इनको थोड़ा परेशान करते हैं और लेफ्ट आर्म पेसर्स के अगेंस्ट इनको दिक्कत हुआ है, लेकिन जिस हिसाब से फॉर्म चल रहा है प्लस ज़्यादा मूवमेंट नहीं है, मुझे नहीं लगता उतना ज़्यादा ये इंपैक्ट डालेगा, लेकिन उन्हें थोड़ा संभल के खेलना पड़ेगा। मिसल ज़्यादा ध्यान देने वाला मैचअप नहीं है। शिवम दुबे, आवेश खान ने चार बॉलों पे इनको दो बार आउट किया हुआ है तो उनसे बच के रखना है, लेकिन वो पहले दुबे लास्ट में जब आते थे हिटिंग में उसमें इनके फंसने के चांसेज रहते थे। आगे बढ़ते हैं, अजिंक्य रहाणे की बात करें तो अश्विन, चहल और बोल्ट तीनों ने इनको परेशान किया हुआ है और ज़्यादा चांसेज है कि बड़ा इनिंग नहीं आएगा। मोइन अली की बात करें तो ये स्पिनर्स को हिट भी करते हैं, विकेट भी फेंकते हैं। अश्विन के अगेंस्ट बहुत ज़्यादा स्ट्रगल है, बाकी सबके अगेंस्ट उतना नहीं है, लेकिन चहल भी यकीन मानिए कभी कभार इनको फंसाएंगे। अब देखिए आईपीएल में तो नहीं फंसाया, लेकिन टी ट्वेंटी I ODI में ना केवल कितने रन है, पचास रन चार बार आउट कर चुके हैं, क्योंकि ये स्पिनर्स को हिट भी करते हैं और विकेट भी फेंकते हैं और उसमें स्पिनर्स का कमाल नहीं है, ये खुद गलती करते हैं, तो चहल इनको फंसा सकते हैं अगर चहल को हिट करने का है तो। रविंद्र जडेजा चहल के अगेंस्ट फंसते हैं, दो बार आउट हैं। संजू सैमसन की बात करें, जडेजा और सेंटनर एक्यूरेट वाले गेंदबाज जो रहते हैं ना उनके अगेंस्ट पास्ट में ये फंसे हुए हैं, लेकिन इस सीजन काफी इंप्रेस किया है स्पिन खेलने की एबिलिटी में। तुषार देशपांडे ये भी दो बार आउट कर चुके हैं। जॉस बटलर की बात करें, जडेजा ने इनको थोड़ा परेशान किया हुआ है और उसके अलावा मोइन अली ने भी इनको तीन बार आउट किया हुआ है। साथ ही साथ शार्दुल के अगेंस्ट भी ये फंसे हैं चार बार। यशस्वी की बात करें, देशपांडे ने परेशान किया हुआ है और देशपांडे से इनको थोड़ा संभल के शुरुआती ओवर में रहेगा, क्योंकि मूवमेंट हुआ तो देशपांडे आउट कर सकते हैं इनको। सिमरन हेटमायर ज्यादा ध्यान देने वाला मैचअप नहीं है। रायमन पावेल की बात करें, जडेजा इनको परेशान करते हैं लेकिन वो इनके अगेंस्ट बॉलिंग करने आएंगे नहीं। रियान पराग ज्यादा ध्यान देने वाला मैचअप नहीं है। ध्रुव जुरेल इनका भी कुछ खास नहीं है। अब बात करते हैं बॉलिंग स्टाइल का, तो Dhoni left arm extra pacers के अगेंस्ट थोड़ा स्ट्रगल करते हैं, लेकिन फिर भी आप देखेंगे बोल्ट के अगेंस्ट अच्छा रिकॉर्ड है इनका। ऋतुराज की बात करें, left arm medium pace, Boult को थोड़ा संभल के खेलना पड़ेगा, लेग स्पिनर्स को हिट करते हैं तब भी विकेट फेंकते हैं कई बार। डेरी मिसल की बात करें, मीडियम पेसर्स के अगेंस्ट थोड़ा सा रिकॉर्ड खराब है। Shivam Dube left arm medium pace और राइट आर्म एक्स्ट्रा पेस, ये इनकी थोड़ी सी कमजोरी है, लेकिन इस सीजन उतना ज़्यादा कमजोरी कुछ खास देखने को मिला नहीं है। अजिंक्य रहाणे की बात करें, स्पिनर्स इनकी सबसे बड़ी कमजोरी है, प्लस बोल्ट भी इनको परेशान करते हैं, ठीक है। रचिन रविंद्र की बात करें तो ये कईयों के अगेंस्ट स्ट्रगल किए हैं और अभी तो क्या है कि भाई आप ऑफ साइड बॉलें लगातार फेंकते रहिए, अंतिम में ये पेशेंस खोएंगे, उठा देंगे, तो ये दिक्कत है इनके साथ। कईयों के अगेंस्ट स्ट्रगल दिखाई देगा। जडेजा इनका भी कई बॉलिंग स्टाइल के अगेंस्ट स्ट्रगल है। आगे बढ़ते हैं, मोइन अली ये स्पिनर्स को हिट भी करते हैं, विकेट भी फेंकते हैं, plus left arm medium pacers भी इनकी कमजोरी है। जॉस बटलर की बात करें, लेग स्पिनर्स को हिट करने में कई बार फंसे हैं, हालांकि ऐसे नॉर्मली अच्छा खेलते हैं, बाकी कोई ध्यान देने वाला मैचअप नहीं है। संजू सैमसन अगर आप देखेंगे तो मीडियम पेसर्स इनकी कमजोरी है, plus left arm medium pace. Orthodox में अभी रिकॉर्ड अब इनका सुधर चुका है, अड़तीस का एवरेज पहुंच चुका है, लेकिन पास्ट में ये बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करते थे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स में। ध्रुव जुरेल की बात करें, एक्स्ट्रा पेस और ऑफ ब्रेक इनकी कमजोरी है। यशस्वी की बात करें, देखिए ऑफ ब्रेक वाला जो मैं आपको बता रहा था कि होते हैं ना कि ऑफ ब्रेक लगाए जाते हैं लेफ्ट हैंडर्स के अगेंस्ट, एक का एवरेज है, मतलब बहुत तगड़ा ये ऑफ ब्रेक खेलते हैं। और बंदा अगर आराम से मेरिट के हिसाब से खेले ना तो इसकी जल्दी कमजोरी भी नहीं है, लेकिन ओवर हिटिंग के मूड में रहते हैं। Right arm medium pace, left arm medium pace, left arm orthodox. Orthodox की आपने देखा होगा टेस्ट में क्या बुरी तोड़ाई की थी, लेकिन उसी में हिट करने में कि ऑर्थोडॉक्स को ये गेंदबाज समझते नहीं है, हिट करने के चक्कर में फंस जाते हैं, ये प्रॉब्लम होती है। हेटमायर, इनका भी कईयों के अगेंस्ट स्ट्रगल रहा है। अगर हम बात करें पावेल की तो ये चाइना मैन, उधर कोई है नहीं। Left arm extra pace, medium pace, left armer और ऑफ ब्रेक, ये इनकी थोड़ी कमजोरी रहते हैं। रियान पराग इस सीजन कोई ज़्यादा कमजोरी देखने को मिली नहीं है, लेकिन ये आपको तीन दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट मैचअप्स और पूरा प्लेयर वाइज एनालिसिस, जिसके हिसाब से खुद की टीम बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।
तो दोस्तों Dream11 team की बात कर लेते हैं, स्टार्ट करते हैं। विकेट कीपर में सैमसन बटलर दोनों ही अच्छे ऑप्शन है। बैटिंग सेक्शन में चलते हैं, ऋतुराज मस्ट पिक, यशस्वी जायसवाल अगर टू पेस ट्रैक हुआ तो छोड़ने का रिस्क ले सकते हैं। शिवम दुबे अच्छे पिक रहेंगे। नीचे चलेंगे, मिसेल भी बढ़िया ऑप्शन, अब तो बॉलिंग के भी चांसेज हैं। रचिन रविंद्र थोड़ा एवरेज ऑप्शन क्योंकि उधर क्वालिटी वाले गेंदबाज ज़्यादा हैं। ऑलराउंडर्स में चलते हैं, जडेजा पराग दोनों मस्ट पिक। अश्विन केवल और केवल टू पेस ट्रैक पे, नहीं तो ज़्यादा विकेट नहीं लेते। सेम सेंटनर का अगर आता है टर्न ज़्यादा है तो सेंटनर काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, नहीं तो उतने अच्छे ऑप्शन नहीं होते। मोइन अली पर रिस्क लिया जा सकता है क्योंकि कब बॉलिंग मिल जाए बताया नहीं जाता और कभी कभी रन भी बना देते हैं। बॉलिंग सेक्शन में चहल सेकंड बॉलिंग में ज़्यादा अच्छे पिक, फर्स्ट बॉलिंग में छोड़ा जा सकता है। बोल्ट अगर फर्स्ट बॉलिंग होगा तो मैं शायद इनको प्रीफर करूंगा। संदीप शर्मा ये मस्ट पिक रहेंगे। देशपांडे भी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, ये भी बढ़िया ऑप्शन रहेंगे। नीचे शार्दुल ठाकुर फर्स्ट बॉलिंग है चेन्नई का तो एक बेहतरीन ट्रम्प कार्ड पिक रहेंगे क्योंकि डेथ करेंगे, ये ध्यान दीजिएगा। और कोई उतना अच्छा ऑप्शन नहीं है। कैप्टन मैंने सैमसन को किया है, भले इनका स्ट्रगल है लेकिन अब स्पिन अच्छा खेल रहे हैं इस सीजन और लास्ट सीजन भी दोनों केस से केसेज में अच्छा इनका स्पिन का रहा है। इवन एवरेज भी बहुत तगड़ा स्पिनर्स के अगेंस्ट रहा है लास्ट दो सीजन में। तो कैप्टन मैंने इनको किया है। ऋतुराज को वीसी, हाँ टू पेस ट्रैक हुआ तो सैमसन को कैप्टन बनाना रिस्की हो सकता है, लेकिन टू पेस ट्रैक पे इनके कीपिंग से पॉइंट मिलने के चांसेज हो जाते हैं, मतलब सेफ कैप्टनसी ऑप्शन है। तो ऋतुराज को मैंने वीसी किया हुआ है। उसके अलावा बटलर और जडेजा भी ठीक ठाक कैप्टनसी ऑप्शन रहेंगे। तो दोस्तों इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिलेगा तो नीचे पिन कमेंट में लिंक है, उससे जुड़ जाइएगा। और साथ ही साथ MyMaster11 पे साइन अप कर लेना है, ढेर सारे डिपॉजिट ऑफर है, मिस मत कीजिएगा। और दस परसेंट का रियल कैश है फर्स्ट डिपॉजिट पे, उसका जरूर फायदा उठा लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।